जय हिंद साथियों, मैं अजय स्वागत करता हूं आपके परिवार exam India war में। फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे वित्त आयोग। किसके बारे में चर्चा करेंगे शायद थी finance commission यानी वित्त आयोग। वित्त आयोग। साथ ही प्लीज नोट्स बनाते जाइए, बिना नोट्स के आपकी क्लास करना ये बेकार होता है। नोट्स बनाइए, उनका प्रॉपर रिवीजन करिए। चलिए बात करते हैं किसकी, finance commission यानी एफसी। तो सबसे पहले बात आती है finance commission का काम क्या होता है। तो finance commission जो होता है वो भारत सरकार अर्थात केंद्र और राज्य के मध्य जो टैक्स होता है उसके बंटवारे का काम करता है। तो सबसे पहले इसके कार्य की बात कर लें, किस लिए वित्त आयोग का गठन किया जाता है। तो कार्य होता है साथ ही इसका केंद्र व राज्य के मध्य के मध्य क्या करता है साथी, तो टैक्स बंटवारा, टैक्स यानी कर का क्या करता है, बंटवारे की सिफारिश करता है, बंटवारे की सिफारिश करता है। अब एक बात आती है, क्या इस जो ये आयोग है इसका संविधान में उल्लेख किया गया है, क्या ये संवैधानिक संस्था है? तो जी हाँ, बिल्कुल। भारतीय संविधान का आर्टिकल 280, क्या चीज साथी, भारतीय संविधान का अनुच्छेद अनुच्छेद 280, इसमें कहा गया है कि भारत में एक वित्त आयोग का गठन किया जाएगा जो केंद्र व राज्य के मध्य टैक्स के बंटवारे की सिफारिशें करेगा, अर्थात इनको सजा सु, सु, सुलाह वो सुझाव देगा, सलाह देगा कि किस प्रकार हमें टैक्स का बंटवारा आपस में करना है। तो आर्टिकल 280 के साथ क्या है ये साथी, कानूनी संस्था है अर्थात संवैधानिक संस्था है। आपसे पूछा जाएगा वित्त आयोग किस प्रकार की संस्था है, तो संवैधानिक अर्थात जिसका संविधान में उल्लेख है, संवैधानिक संस्था है। अब वित्त आयोग की नियुक्ति कौन करता है, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति? साथ ही नियुक्ति की बात करें, जो वित्त आयोग की नियुक्ति है, नियुक्ति का काम भारत के, नियुक्ति कौन करता है साथी, नियुक्ति करता है भारत के राष्ट्रपति। भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं वो वित्त आयोग की नियुक्ति का काम करते हैं। तो साथ ही आप ये लिख लीजिए, वित्त आयोग काम क्या होता है, केंद्र व राज्य के मध्य टैक्स अर्थात जो कर होता है, जैसे जीएसटी कलेक्शन होता है, तो इनका बंटवारा किस प्रकार से करना है। अगर ये आयोग ना हो तो केंद्र और राज्य आपस में लड़ जाएंगे, कहेंगे हमको इतना दो, राज्य कहेगा हमें इतना दो, केंद्र कहेगा नहीं इतना नहीं देंगे। तो यही संस्था होती है जो इनको इस झगड़े से बचाने का काम करती है। किस अनुच्छेद में ये बात की गई है? 280 में कहा गया है कि एक वित्त आयोग होगा, अर्थात ये संवैधानिक संस्था है। नियुक्ति कौन करता है? तो भारत के साथ ही राष्ट्रपति करते हैं। I hope आपने ये लिख लिया होगा। आगे बात करते हैं वित्त आयोग से। आपसे पूछा जाता है पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे, पर उससे पहले बात करते हैं कार्यकाल। जो finance commission होता है इसका कार्यकाल कितना होता है? finance commission मतलब वित्त आयोग। कार्यकाल की बात करें साथी, किसकी बात करें तो मेरे भाई कार्यकाल इनका होता है पांच वर्ष का, पांच वर्ष इनका कार्यकाल होता है। और योग्यता की बात करें, योग्यता तो हाई कोर्ट के जज बनने की योग्यता होनी चाहिए। हाई कोर्ट के जज बनने की योग्यता जो होती है वही finance commission का सदस्य या अध्यक्ष बनने की योग्यता मानी जाती है। अब इसके सदस्य की बात करें, कितने सदस्य हैं, तो इसमें साथ ही एक अध्यक्ष होते हैं, एक अध्यक्ष और चार अन्य सदस्य होते हैं, चार अन्य सदस्य होते हैं। तो ये बात आपको समझ में आ गई हो गई। अब साथ ही बात करते हैं फर्स्ट finance commission. आपसे पूछा जाएगा कि पहला जो फर्स्ट finance commission अर्थात पहला वित्त आयोग था, इसका गठन कब हुआ? तो साथ ही ये बनता है 1951 में, 1951 में पहली बार पहला वित्त आयोग बनाया जाता है। और इसकी जो सिफारिशें होती हैं ये 1951 में बनाया जाता है, फिर ये एक साल तक सर्वे करता है, फिर अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करता है। तो इसकी जो रिपोर्टें थी वो कब से कब तक लागू हुई? तो उन्नीस सौ बावन से लेकर 1957, अर्थात पाँच साल के लिए मैंने पहले ही बता दिया है, पाँच साल तक के लिए क्या किया इसने, अपनी रिपोर्टें प्रस्तुत की। पूछा जाता है पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो साथ ही केसी नियोगी, केसी नियोगी की अध्यक्षता में पहले वित्त आयोग का गठन किया गया था।
साथ ही इसी के साथ बात करते हैं दूसरे वित्त आयोग की। किसकी बात करते हैं साथी? सेकंड finance commission यानी दूसरे वित्त आयोग की। तो इसका जो गठन होता है साथी, अर्थात जो इसका बनाने का काम होता है वो 1956 में बन जाता है। कब बनता है? 1956 में। फिर छप्पन सत्तावन में ये रिपोर्टें कलेक्ट करता है और उन्नीस सौ सत्तावन के बाद पांच वर्ष के लिए इसके भी रिपोर्टें लागू होती हैं। अगर मैं इसके उनके अध्यक्ष की बात करूं तो विजय केल के संथानम। कौन थे साथी? के संथानम, के संथानम, के संथानम इसके अध्यक्ष थे सेकंड वाले के। तो ये आपने लिख लिया होगा। कार्यकाल पांच वर्ष, योग्यता हाई कोर्ट के जज बनने की योग्यता होनी चाहिए। सदस्य चार, चार सदस्य और एक अध्यक्ष, पांच लोग कुल होते हैं। फर्स्ट finance commission उन्नीस सौ इक्यावन में गठन होता है, जिसकी रिपोर्टें उन्नीस सौ बावन से सत्तावन तक लगती हैं। अध्यक्ष K C Neogy. Second finance commission K Santhanam इसके अध्यक्ष होते हैं, उन्नीस सौ छप्पन में गठन किया जाता है। तो मेरे साथी ये आपको समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं वर्तमान में जो चल रहा है उसकी बात करते हैं। किसकी बात करेंगे साथी? तो बात करेंगे तेरहवें वित्त आयोग से लेकर पंद्रहवें वित्त आयोग तक, क्योंकि हमारे एग्जाम्स में फर्स्ट, सेकंड और फिर लास्ट तीन ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल निभाते हैं। तो बात करते हैं तेरहवां वित्त आयोग, थर्टींथ finance commission कब बना साथी ये? तो ये 2007 में बनता है। कब बनता है? 2007 में राष्ट्रपति तेरहवें वित्त आयोग का गठन करते हैं। ये तीन साल तक अपनी रिपोर्टें इकट्ठा करता है, सर्वे करता है, जांच करता है। फिर ये इसकी जो रिपोर्टें लागू होती हैं 2010 से लेकर 2015 तक। कब से कब तक साथी? 2010 से लेकर 2015 तक। अगर इसके मैं अध्यक्ष की बात करूं तो विजय केलकर। कौन हो जाते हैं साथी तेरहवें वित्त आयोग के? विजय एल केलकर, ये होते हैं इसके अध्यक्ष। फिर बात करते हैं चौदहवें finance commission की। किसके साथी? फोर्टीन्थ finance commission. गठन कब होता है? तो मेरे बाबू गठन होता है इसका 2012 में। कब होता है? 2012 में। तेरह चौदहवें वित्त आयोग, सॉरी 2013 है, बारह नहीं, 2013 में चौदहवें वित्त आयोग का गठन होता है और इसकी जो रिपोर्टें हैं 2015 से लेकर कोरोना काल 2020 तक लागू होती हैं। अगर मैं इसके अध्यक्ष की बात करूं तो why we Reddy साहब, why we Reddy चौदहवें वित्त आयोग के क्या हैं साथी? अध्यक्ष हो जाते हैं। वर्तमान में जो चल रहा है वो पंद्रहवां वित्त आयोग की रिपोर्टें लग रही हैं। तो बात करते हैं पंद्रहवें वित्त आयोग, फिफ्टींथ finance commission.
साथ ही जो पंद्रहवां वित्त आयोग है 2017 में इसका गठन होता है राष्ट्रपति द्वारा, और इसकी जो रिपोर्टें हैं वो दो बार लगी हैं। एक तो एक साल के लिए इसने अंतरिम रिपोर्ट दी थी कोरोना के टाइम में। तो साथ ही इसकी कितनी रिपोर्टें आई हैं? दो रिपोर्ट। तो फर्स्ट रिपोर्ट की मैं बात कर दूं आपको, फर्स्ट रिपोर्ट ये 2020 से लेकर 2021 तक अंतरिम रिपोर्ट आई थी। और इसकी जो सेकंड रिपोर्ट है साथी, सेकंड रिपोर्ट की बात करें तो 2021 से लेकर 2026 तक। कब तक साथी? 2021 से लेकर 2026 तक। Shaktikanta Das reserve bank of India के गवर्नर, इसी finance commission के वो जो चार सदस्य अन्य सदस्य हैं उन्हीं में से एक थे, जो क्या बन जाते हैं, आरबीआई के गवर्नर बन जाते हैं। तो इस बात को भी याद, याद रखना। और इसके अध्यक्ष की बात कर लें तो एनके सिंह, कौन हो जाते हैं साथी? एनके सिंह, नंद कुमार सिंह हो जाते हैं क्या, पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष। तो I hope आपने लिख लिया होगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। तेरहवें finance commission 2007 में गठन, 2010 से 15 तक के लिए। फिर इसके बाद साथी आ जाता है चौदहवां, 2013 में गठन, why we Reddy की अध्यक्षता 2015 से 20 तक। पंद्रहवें की बात करें 2017 में गठन, chairman Nand Kishore Nand Kumar Singh, first report 2020 से 21 और सेकंड हो जाती है 2021 से 2026 तक। अब बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट जो वर्तमान में करंट में चल रहा है, क्या हुआ है। जो ये पंद्रहवां वित्त आयोग है साथी, अर्थात जो एनके सिंह की अध्यक्षता वाला था उस, तो उसने कहा है जो स्वास्थ्य होता है, स्वास्थ्य क्या होता है, राज्य सूची का सब्जेक्ट है, तो स्वास्थ्य को इन्होंने कहा है समवर्ती सूची का बना दीजिए। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि भारतीय संविधान में एक आती है अनुसूची सात, अनुसूची सात, इसमें क्या है साथी, केंद्र व राज्य के मध्य शक्तियों का बंटवारा, केंद्र व राज्य के मध्य शक्ति बंटवारा, बंटवारा। इसमें तीन सब्जेक्ट आते हैं। पहला आता है साथी संघ सूची, अर्थात जिस पर क्या करती है केंद्र सरकार कानून बनाती है। सेकंड आता है समवर्ती सूची, समवर्ती सूची अर्थात जिस पर केंद्र और राज्य दोनों बना सकते हैं। और एक आता है राज्य सूची, राज्य सूची, जिस पर हमारी राज्य सरकार कानून बनाने का काम करती है। अब इसमें टोटल सब्जेक्ट कितने हैं, तो इसमें साथी हो जाते हैं सत्तानवे सब्जेक्ट, 97 विषय। समवर्ती सूची में आ जाते हैं आपके, समवर्ती में आ जाते हैं 47, 47 और राज्य सूची में आ जाते हैं 66, छाछठ सब्जेक्ट। तो कुछ इंपॉर्टेंट हैं जिनकी मैं बात करता हूं। राज्य संघ सूची के सब्जेक्ट की बात करें तो आपका रेल, विदेश मामले, रेल, विदेश मामले, रक्षा, क्या साथी रक्षा हो गया, बैंक, मुद्रा। आपसे पूछेगा मुद्रा किसका सब्जेक्ट है, संघ समवर्ती राज्य का, तो वहां पर आप बताएंगे संघ सूची। इसके अलावा साथी संचार, संचार आपने देखा था प्रधानमंत्री मोदी ने नोटबंदी की थी, तो किसका था नोटबंदी? केंद्र सरकार का फैसला था, मुद्रा से रिलेटेड था, तो क्या हो जाता है संघ सूची। यहीं पर अगर मैं साथी समवर्ती सूची की बात करूं तो आपका कृषि आ जाता है, सॉरी समवर्ती में शिक्षा, शिक्षा आ जाता है, विवाह आ जाता है, गोद लेना, परिवार नियोजन, परिवार नियोजन, अर्थात इन पर क्या होता है, ये जो सब्जेक्ट हैं इन पर हमारा केंद्र और राज्य दोनों कानून बना सकती हैं। और वन व्यापार, क्या क्या साथी, वन और व्यापार। बात करें राज्य सूची की साथी तो हमारा कृषि आ जाता है, कानून, सिंचाई, स्वास्थ्य, क्या क्या आता है साथी, कृषि, कानून अर्थात पुलिस प्रशासन, जो पुलिस है वो राज्य सरकार के अंतर्गत, सिंचाई, कृषि, कानून, सिंचाई, ये किसके अंतर्गत आते हैं साथी, राज्य सरकार के अंतर्गत आते हैं। तो अनुसूची सात केंद्र और राज्य के मध्य शक्ति बंटवारा, और इसी में क्या आता है, स्वास्थ्य आता है। राज्य सरकार में ही क्या आता है साथी, स्वास्थ्य आता है। तो जो पंद्रहवां वित्त आयोग है वो कहता है कि जो केंद्र सरकार है वो पूर जो हमारी जीडीपी होती है उसका ढाई परसेंट स्वास्थ्य पर खर्चा करना चाहती है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के कारण सबकी आंखें खुल गई हैं। तो क्या कहती है सरकार की ढाई परसेंट हम अपना जीडीपी का जो है स्वास्थ्य पर खर्चा करेंगे। तो पंद्रहवें वित्त आयोग के जो अध्यक्ष हैं एन के सिंह ने रिपोर्ट दी है कि भाई ये जो स्वास्थ्य है इसको आप क्या कीजिए, राज्य सूची से उठाकर समवर्ती सूची का सब्जेक्ट बना दीजिए। तो क्या होगा, स्वास्थ्य पर राज्य और केंद्र दोनों कानून बना सकेंगी। इसलिए काफी चर्चा का विषय सब बना हुआ है, तो ये याद कर लेना, ये पूछ सकता है किसका कौन सा विषय है, विषय है।
और कुछ इंपॉर्टेंट बात करते हैं इससे। आपसे पूछा जाएगा कि जो चौदहवां वित्त आयोग है, 14th वित्त finance commission, चौदहवें वित्त आयोग ने सिफारिश की थी कि 42% जो टैक्स है 42% कौन, केंद्र राज्य को दे, केंद्र राज्य को दे। अर्थात जो केंद्र सरकार है वो क्या करेगी साथी, जितना हमारा रिवेन्यू कलेक्ट होता है, टैक्स कलेक्ट होता है, उसका 49%, 42% क्या करेगी, 42% राज्य सरकार को देगी। जबकि जो चौदहवें वित्त आयोग, वो पंद्रहवां वित्त आयोग है एन के सिंह वाला, उसने कहा नहीं भाई साहब इस बार 42 नहीं 41%, 41% क्या करेगी साथी, केंद्र राज्य को देखी। इसका कारण उन्होंने क्या बताया कि जब ये रिपोर्ट आई थी साथी तब क्या था कि जो हमारा जम्मू एंड कश्मीर है वो एक राज्य था, अब क्या हुआ है वो ये यूटी बन गया है, यूनियन टेरिटरी अर्थात केंद्र शासित प्रदेश बन गया है। और यहाँ जब जो केंद्र शासित प्रदेश होते हैं इनके संपूर्ण जो खर्चा होता है वो के, वो केंद्र सरकार करती है। तो उन्होंने कहा नहीं अब ये 1% घटा दिया जाएगा, अर्थात 41% कर दिया जाएगा। तो साथ ही ये वित्त आयोग और अन्य कई सारी जानकारियों से रिलेटेड आपकी क्लास थी। क्लास आपको कैसी लगी कमेंट करना, अगर अच्छी लगे तो लाइक भी कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ अपने चैनल को सब्सक्राइब कर अपने परिवार को ग्रो कराने में, थोड़ा बड़ा कराने में मेहनत थोड़ा हेल्प कीजिए ताकि आपके लिए और बेहतर से बेहतर कर सकें। एंड फ्रेंड के साथ ट्विटर, फेसबुक हर जगह शेयर कर दीजिए। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।